हेलो फ्रेंड्स, तो पिछले एपिसोड में आप लोगों ने देखा था लूफी ने होल्डेम की मार लगा दी थी और ओतामा को बचा लिया था। इसके बाद जो जोरो था उसने ट्रेजर शिप पर कब्जा कर लिया था और अब वो खाना लेकर बाकुरा टाउन से बाहर निकल रहे हैं। अब आइए शुरू करते हैं। एपिसोड की शुरुआत होती है ओतामा से, जहां पर ओतामा जैसे ही लूफी का रेड हॉक अटैक देखती है उसकी आंखें चकाचौंध रह जाती हैं, क्योंकि उसे लूफी के अंदर एस नजर आता है। इसके बाद उसे याद आता है कि वो ऊपर से नीचे गिर रही है। फिर वो आवाज लगाती है कि बड़े भैया मेरी मदद करो, तो लूफी अपना हाथ लंबा करता है और ओतामा को बचा लेता है। फिर हमें स्पीड दिखाई जाती है जिसके पास आके होल्डेम गिरता है और स्पीड को यकीन नहीं होता है कि होल्डेम एक हेडलाइनर है, लेकिन एक घूंसे में वो हार गया। वो बोलती है ये किसने किया है। इसके बाद हमें लायन डॉग दिखाया जाता है जो कि ट्रेजर शिप को दूर ले जा रहा होता है और फिर हमें जोरो दिखाया जाता है जो बोलता है कि लूफी ने वो गलती ना करी हो। इसके बाद हमें दिखाई जाती है ओकीकू, जिसे लूफी और ओतामा की चिंता हो रही होती है। तो यहां पर जोरो बोलता है कि अपना ध्यान बस गेट की तरफ रखो और ओतामा को लूफी के हाथों में छोड़ दो। इसके बाद हमें लूफी और ओतामा दिखाए जाते हैं, जहां पर लूफी बोलता है ओतामा से कि मुझे कस के पकड़ लो, और लूफी अब भाग रहा होता है कि तभी जो होल्डेम के साथी होते हैं वो लूफी को घेर लेते हैं और बोलते हैं कि तुमने होल्डेम के साथ क्या किया है, तुम जानते हो ना कि तुम यहां से नहीं निकल पाओगे, और वो लोग लूफी के ऊपर हमला कर देते हैं। लेकिन लूफी किसी में घूंसा, किसी में लात, किसी को उठा के पटक देता है। इस तरीके से वो सारे लोगों को हरा देता है। और यहां पर जो ओतामा होती है वो लूफी का एक्शन देख के बहुत ज्यादा खुश होती है। इसके बाद लूफी भागकर बैठ जाता है स्पीड के ऊपर। उसे लगता है कि स्पीड एक घोड़ा है, लेकिन वो तो एक इंसान निकलती है। और यहां पर स्पीड बोलती है कि तुम क्या कर रहे हो और हां नीचे उतरो। लेकिन तभी लूफी ओतामा से बोलता है कि अपना रसगुल्ला बाहर निकालो और इसे खिला दो। ओतामा अपना रसगुल्ला बाहर निकालती है, लेकिन वो लूफी से बोलती है कि बड़े भैया मुझे नहीं पता है कि मेरा रसगुल्ला इंसानों पे काम करता है या काम नहीं करता है। तो यहां पर लूफी बोलता है कि ट्राई तो करो, तभी तो पता पड़ेगा कि काम करेगा या फिर काम नहीं करेगा। तो यहां पर जो ओतामा होती है वो अपना रसगुल्ला बाहर निकालती है और बोलती है कि ये लो इसे खा लो, ये बहुत ही टेस्टी है। लेकिन यहां पर हॉर्स पहले खाने से मना कर देती है, लेकिन बाद में स्पीड उसे खा लेती है और अब वो लूफी के यानी कि ओतामा के कंट्रोल में आ जाती है। तो यहां पर लूफी बोलता है कि जोरो का पीछा करो, लेकिन वो बोलती है कि मैं बस ऑर्डर अपने मास्टर से लेती हूं। तो यहां पर ओतामा बोलती है कि भैया जो कह रहे हैं वही करो। जब लूफी लोग जोरो के पीछे जा रहे होते हैं तो यहां पर जो ओतामा होती है उसे लूफी का रेड हॉक अटैक याद आता है कि भैया ने जब अपना अटैक यूज किया था तो उसमें से आग निकल रही थी।
फिर उसे एस का फायर फिस्ट अटैक याद आता है कि उसमें से भी आग निकल रही होती है और ये सोचकर ओतामा बहुत ज्यादा खुश होती है। उसे लूफी के अंदर एस नजर आ रहा होता है और उसे लग रहा होता है कि फिर दोबारा उसे उसके बड़े भाई मिल गए हैं। इसके बाद हमें दिखाया जाता है बाजिल हॉकिंस, जिसके सामने लॉ खड़ा होता है। तो यहां पर हॉकिंस लॉ से बोलता है कि तुम कौन हो? हॉकिंस बोलता है कि मैं तुम्हारी यहां पर जिंदगी लेने आया हूं। इसके बाद जो हॉकिंस के साथी होते हैं वो बोलते हैं कि सर ये तो बहुत गंदा बोल रहा है, इसको धर लेते हैं। तभी लॉ अपना हाथ आगे बढ़ाता है और वो रूम का यूज करता है। लेकिन यहां पर जो बाजिल हॉकिंस होता है वो लॉ के जब टैटू देखता है तो वो समझ जाता है कि ये कौन है। इधर लॉ अपने आप से बोल रहा होता है कि जोरो को हमने प्लान बताया है, भले ही वो एक गैर जिम्मेदार इंसान है लेकिन इतना बड़ा बेवकूफ नहीं होगा कि वो होल्डिम को धर ले, क्योंकि अगर उन्होंने होल्डिम को धर लिया तो हमारा पूरा प्लान बर्बाद हो जाएगा। लेकिन लॉ को नहीं पता है कि तुम्हारा प्लान की लगने वाली है, क्योंकि लूफी ने होल्डिम को धर लिया है। इसके बाद जो लॉ होता है वो एक छोटी से पत्थर उठाता है और वो उसे बाजिल हॉकिंस की तरफ फेंकता है। फिर वो शैम्बल्स अटैक का यूज करता है और सीधा हॉकिंस के पास पहुंच जाता है और अपनी स्वॉर्ड से वो उसके ऊपर एक कट दे देता है। उसे लगता है कि उसने हॉकिंस को धर लिया, लेकिन उसका स्लैश उसके साथी को पड़ता है। इसके बाद लॉ यूज करता है इंजेक्शन शॉट। उसे लगता है कि अब मैं हॉकिंस को धर लूंगा, लेकिन उसका अटैक फिर दोबारा उसके साथी को पड़ता है। तो यहां पर लॉ बोलता है कि अबे तेरी कैसी एबिलिटी है। बाजिल हॉकिंस अपनी स्ट्रॉ स्वॉर्ड का यूज करता है और वो लॉ के ऊपर हमला कर देता है। लॉ को लगता है कि वो मुझे टारगेट कर रहा है, इसलिए वो अपनी स्वॉर्ड बाहर निकालता है, लेकिन यहां पर जो बाजिल हॉकिंस होता है वो उसके मास्क को टारगेट कर रहा होता है और जो लॉ ने मास्क पहन रखा होता है उसे वो उतार देता है। इसके बाद हमें लूफी दिखाया जाता है जो कि ट्रेजर शिप के पास पहुंच जाता है। इसके बाद जो स्पीड होती है वो सीधा ट्रेजर शिप के ऊपर कूद जाती है और यहां पर लूफी अब जोरो के पास पहुंच जाता है। वहां पर बहुत सारा खाना होता है, लेकिन लूफी बोलता है कि यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो है ही नहीं, और इसके बाद लूफी फिर दोबारा वहां से निकल पड़ता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है लॉ जो बाजिल हॉकिंस से बोलता है कि मैं जानता था कि ये इतना आसान नहीं होने वाला है, और यहां पर जो बाजिल हॉकिंस के साथी होती हैं वो लॉ के ऊपर हमला कर देते हैं। तभी लॉ एक टेक्निक का यूज करता है जिसका नाम होता है एम्प्यूटेशन, और वो उसके साथियों को काट डालता है। फिर वो टक्ट का यूज करता है जिसमें वो सारे साथियों को बाजिल हॉकिंस के ऊपर दे मारता है। तो यहां पर जो बाजिल हॉकिंस का ध्यान होता है वो अपने आप को बचाने में होता है। तभी लॉ बाजिल हॉकिंस के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन बाजिल हॉकिंस लॉ को रोक देता है और वो बोलता है कि बेटा रुक जा, तुझे अभी एक खबर सुनने वाली है। और तभी बाजिल हॉकिंस के पास फोन आता है, वो अपना फोन उठाता है और वहां पर उसे पता पड़ता है कि जोरो जीरो के साथी ने होल्डम को पीट दिया है और हमने ये रिपोर्ट कर दी है जैक the drought को। जिसके बाद हॉकिंस बोलता है कि वाह, लॉ तुमने जो प्लान बनाया था वो अब बर्बाद होने वाला है, क्योंकि काइडो को पता पड़ने वाला है कि यहाँ पर स्ट्रॉ हैट आ चुके हैं, तुम भी आ चुके हो और उनके साथी भी यहीं पर आ चुके हैं और अब तुम्हारे लगने वाले हैं। तभी वहां पर जोरो आ जाता है और जो लॉ होता है वो जोरो के पास जाता है और बोलता है कि तुमने ये क्या बेवकूफी कर दी। जोरो बोलता है लॉ तुम्हारी दिक्कत क्या है। इधर जो ओतामा होती है वो स्पीड का शुक्रिया अदा कर रही होती है कि तुमने हमारी भागने में मदद करी। इसके बाद हमें फिर दोबारा लॉ दिखाया जाता है जो जोरो से बोलता है कि एक बात बताओ, सबसे पहले तुम वांटेड बने, फिर तुमने जैक का अटेंशन अपने ऊपर लिया और तुमने हमसे वादा किया था कि तुम कोई भी गड़बड़ी नहीं करोगे। और दूसरी चीज, मैंने तुम्हें फ्लावर कैपिटल में एक रोल दिया था रोनिन का, जो तुम्हें निभाना था। तो जोरो बोलता है कि मुझे माफ कर दो, मैं अपने आप को रोक नहीं सका क्योंकि मैं लूफी के साथ था। इसके बाद जब लॉ की नजर पड़ती है ओतामा के ऊपर कि इसके साथ हेडलाइनर है और ये दोनों बहुत अच्छे से बात कर रहे हैं आपस में, तो उसका दिमाग खराब हो जाता है कि भाई ये कैसे हो सकता है। इसके बाद लॉ ओतामा से एक सवाल पूछता है कि लूफी कहां पर है। तो यहां पर ओतामा लॉ को बताती है कि लूफी किसी काम से गए हुए हैं, वो जल्दी ही वापस आएंगे। और फिर हमें लूफी दिखाया जाता है जो कि गया हुआ है पानी लेने के लिए। तो अब लूफी को पानी मिल जाता है, बहुत बड़ा टब होता है, बहुत बड़ा टब होता है, उसमें काफी सारा पानी होता है। लूफी उसे उठाता है और निकल पड़ता है ओकोबोरे टाउन की तरफ। इसके बाद हमें ओकोबोरे टाउन के लोग दिखाए जाते हैं जो कि भूख से परेशान होते हैं और फिर वहां पर पहुंच जाती है ट्रेजर शिप, जिसे देखकर भाई वो समझ जाते हैं कि अब हम लोग बच जाएंगे। जो बच्चे होते हैं वे खाना शुरू हो जाते हैं और इसके बाद वहां पर बैटमैन और उसके दो साथी पहुंच जाते हैं जो बोलते हैं कि ये ट्रेजर शिप तुम्हारी नहीं है, ये हमारी है, हमें वापस कर दो। लेकिन तभी वहां पर लूफी आता है और उसके हाथ में बहुत बड़ा पानी का टब होता है और वो बैटमैन के ऊपर लाके पटक देता है। इसके बाद ओके बोरे टाउन के लोग भाई पानी पीते हैं और बहुत ज्यादा खुश होते हैं, लूफी का शुक्रिया अदा करते हैं। इसके बाद लूफी जाता है ओतामा के पास और बोलता है कि तुमने कुछ खाया? तो यहां पर ओतामा लूफी से बोलती है कि मैं आपका इंतजार कर रही थी। इसके बाद लूफी उसे एक एप्पल देता है और बोलता है कि इसे खाओ और हाँ ये सब मैं तुम्हारे लिए कर रहा हूं क्योंकि तुमने मुझे खाना खिलाया था और ये तो बस अभी शुरुआत है, मैं इस जगह को बहुत बेहतरीन बना दूंगा। इसके बाद हमें बाकुरा टाउन दिखाया जाता है जहां पर आग लग जाती है और इसके बाद हमें दिखाया जाता है बाजिल हॉकिंस जो कि किसी से बात कर रहा होता है और वो इन तीनों के नाम बता रहा होता है कि एक का नाम है मोंकी डी लूफी, एक का नाम है रोरोनोआ जोरो और तीसरे का नाम है ट्रैफलगर लॉ।
जब ये तीनों मिल जाते हैं तो इन्हें रोक पाना काफी ज्यादा मुश्किल होता है, तो मैं भी इन्हें नहीं रोक सकता हूं। इसके बाद हमें ओके बोरे टाउन दिखाया जाता है जहां पर ओतामा एप्पल पकड़ के खड़ी होती है। तो लूफी बोलता है इसे खाओ। ओतामा बोलती है कि आज का दिन सबसे अच्छा दिन है, आज मेरा जन्मदिन है और इससे अच्छा तोहफा मुझे मिल ही नहीं सकता है। कि सबको खाना मिल गया और मुझे भी खाना मिल रहा है और मैंने जो आज खाया है रेड बीन सूप, उसका टेस्ट मैं जिंदगी भर नहीं भूल सकती हूँ। इसके बाद लूफी ओतामा से बोलता है कि तुम बिल्कुल भी अपनी डाइट को कम मत करना, मैं जब इस कंट्री को छोड़ के जाऊंगा तो मैं इस कंट्री को ऐसा बना दूंगा जहां पर तुम जितना खाना खाना चाहती हो उतना खा सकती हो। और ये सुनकर ओतामा के आंखों में आंसू आ जाते हैं, क्योंकि यही वादा एस ने किया होता है ओतामा के साथ कि जब मैं इस कंट्री में वापस आऊंगा तब मैं इस कंट्री को ऐसा बना दूंगा कि जहां पर तुम जितना खाना खाना चाहती हो उतना खा सकती हो। और फिर हमें जोरो दिखाया जाता है जो लूफी से बोलता है कि तुमने काफी गड़बड़ी कर दी है और सब अब हमारे पीछे आएंगे तो तुम तैयार हो जाओ। इसके बाद लूफी बोलता है कि भाइयों हमने काफी गड़बड़ी कर दी है, अब हम गड़बड़ी नहीं करेंगे। तो लॉ बोलता है कि बेटा गड़बड़ी कर कौन रहा है। इसके बाद लॉ बोलता है कि देखो ऐसा है कि अब हम लोग यहां पर नहीं रुक सकते हैं, हमें यहां से निकलना होगा। तो अब लूफी ओतामा को घोड़े पर बैठाता है और बोलता है कि यहां से अपने मास्टर के पास जाओ और हाँ अपने मास्टर से बता देना कि ये जो स्वॉर्ड है मैं अभी अपने पास रखने वाला हूं और दूसरी चीज जो तुम्हारा डॉग है वो भी मैं अभी थोड़े टाइम के लिए अपने पास रखने वाला हूं। और इसके बाद वो ओतामा को अलविदा बोलता है और बोलता है कि अपना ख्याल रखना। इसके बाद जब लूफी लोग वहां से निकल रहे होते हैं तो ओके बोरे टाउन के लोग लूफी का शुक्रिया अदा करते हैं और लूफी यहां पर बोलता है कि अगर यहां पर कोई आए और तुमसे पूछे कि ये चोरी किसने करी थी तो बेझिझक मेरा नाम ले देना। लॉ बोलता है कि भाई पायरेट्स अच्छे काम नहीं करते हैं, ये हमारी बदनामी करा रहा है। इसके बाद ये लोग निकल पड़ते हैं ओडेन कासिल की तरफ। तो जो ओकीकू होती है वो बोलती है कि ये लोग ओडेन कासिल क्यों जा रहे हैं, ये देखने में तो अच्छे हैं लेकिन ओकीकू को इनके ऊपर शक हो रहा होता है। और अब लॉ बोलता है कि ये लड़की हमारे साथ क्यों चल रही है, क्या ये वहां पर जा रही है हमारे साथ, ये सेफ रहेगा? तो यहां पर लूफी बोलता है कि अरे ठीक है सब, ये लड़की ताकतवर है और हमारा साथ देगी। लेकिन यहां पर जोरो बोलता है कि भाई दिखावे पे मत जाओ, ये लड़की हमसे कुछ तो छुपा रही है। और इसके बाद लॉ लूफी से बोलता है कि जब हम लोग ऊपर जाएंगे तो तुम्हें ऐसी सच्चाई पता पड़ेगी कि तुम हिल जाओगे। जोरो बोलता है कि हाँ, जब ये मुझे पता पड़ा था तो मैं भी हिल गया था। और इसके बाद दोस्तों क्या होता है, हमें ग्रेव दिखाई जाती है मोमो की, कीनेमोन की, और वहां पर और भी नाम होते हैं जैसे कांजूरो, राइजो। और यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाता है। मिलता हूं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।